सब्सक्राइब करिए Shree Homoeo यूट्यूब चैनल और बेल आइकॉन दबाकर सभी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाइए।
Hello friends, myself doctor Satya और Shree Homoeo के इस नए वीडियो में मैं आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम आपसे बात करने वाले हैं एक बहुत ही बेहतरीन हार्ट मेडिसिन के बारे में। ये दवा बहुत ही अच्छी हार्ट टॉनिक है। तो आज हम आपसे बात करेंगे एक नई होम्योपैथिक मेडिसिन adonis vernalis के बारे में। एडोनिस वी नाम से ये दवा आपको मार्केट में मिल जाएगी। तो आइए जानेंगे आज एडोनिस वी किस प्रकार के हार्ट सिम्टम्स पे वर्क करती है, क्या-क्या आपको लक्षण दिखाई देते हैं, साथ ही साथ इस दवा का प्रयोग किस प्रकार से किया जाता है। तो आइए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी दोस्तों से कहना चाहूँगी, जो भी हमारे चैनल Shree Homoeo पे पहली बार आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को टैप कर लें, क्योंकि इस तरह के नॉलेजेबल वीडियोस हम आपके लिए रोजाना लेकर आते रहते हैं। दोस्तों, एडोनिस पी एक बहुत ही बढ़िया हार्ट टॉनिक की तरह वर्क करता है। यदि आपको ये हार्ट इफेक्शन यानी हार्ट की प्रॉब्लम हुई है इन्फ्लुएंजा, र्यूमेटिज्म या किडनी की वजह से, यानी इसका जो कॉज है कि हार्ट में तकलीफें क्यों आ रही हैं, तो यदि आपको बार-बार इन्फ्लुएंजा यानी सर्दी जुकाम वाली दिक्कतें लगी रहती हैं, यानी रेस्पिरेटरी वाली कोई ट्रबल रहती है, इसके बाद आपका र्यूमेटिज्म यानी कई लोगों को आपका र्यूमेटिज्म का प्रॉब्लम रहता है जो आगे जाके आपका रूमेटिक इंडोकार्डाइटिस एक प्रॉब्लम होती है, उसकी वजह से आपके हार्ट में दिक्कत आने लगती है। नेक्स्ट होता है प्राइड्स डिजीज यानी जो किडनी की प्रॉब्लम्स होती हैं, कई बार किडनी के परेशानी की वजह से भी आपके हार्ट में दिक्कत आने लगती है। तो अगर इन वजहों से आपके हार्ट में परेशानी आ रही है, खास तौर पे पेरिकार्डाइटिस, इंडोकार्डाइटिस, एओर्टिक रीगर्जिटेशन, यानी कि अगर आपकी जो हार्ट है उसमें ऐसा लग रहा है कि हार्ट वाले एरिया में चेस्ट में हमेशा दर्द बना रहता है, कंजेशन जैसा महसूस होता है, ऐसा लगता है कोई वजन रखा हुआ है, लंबी लंबी सांसें लेनी पड़ती हैं आपको, यदि आप नॉर्मल तरीके से सांस नहीं ले पा रहे, नॉर्मली देखिए हम कितने आराम से, अगर हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो ब्रीथ करते कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है, लेकिन जब हमें कोई तकलीफ होती है तो हमें अपनी बॉडी के ऑक्सीजन को मेंटेन करने के लिए कभी-कभी एकदम लंबी-लंबी सांसें लेनी पड़ती हैं। तो एडोनिस वी का जो पेशेंट है उसको अक्सर इस तरह की लंबी सांसें लेनी पड़ती हैं ताकि वो प्रॉपर ऑक्सीजन उसकी बॉडी में सप्लाई जा सके। कई बार कार्डियक अस्थमा, जो कार्डियक यानी हार्ट से ओरिजिनेटेड आपको जो अस्थमा की तकलीफ रहती है, कार्डियक अस्थमा की प्रॉब्लम में भी इस दवा का प्रयोग किया जाता है।
और साथ ही साथ कई बार आपका हार्ट इतना ज़्यादा कमज़ोर होता है कि जो हार्ट के जो मसल्स होती है उनके अंदर एक कॉन्ट्रेक्शन की पावर होती है। जब ये कॉन्ट्रेक्शन की पावर वीक हो जाए, हार्ट मसल प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट ना कर पाए, प्रॉपर ब्लड फ्लो ना बना पाए, तो एओर्टिक रीगर्जिटेशन यानी जो आपके वॉल्व होते हैं, जो आपका प्यूरिफाइड ब्लड और इम्प्योर ब्लड आपस में जब एक्सचेंज होता है तो ये वॉल्व लगे रहते हैं बीच में, ताकि आपके ये दोनों प्रकार के ब्लड आपस में मिक्स ना हो पाए। लेकिन कई बार ये मसल की वीकनेस की वजह से वॉल्व वीक हो जाते हैं और बैकफ्लो होने लगता है, तो एओर्टिक रीगर्जिटेशन की प्रॉब्लम्स में भी इस दवा का प्रयोग किया जाता है। साथ ही साथ लंग्स में अगर प्रॉब्लम चल रही है, जैसे इन्फेक्शन रहता है कई बार लंग्स में, जिसकी वजह से हार्ट में भी इन्फेक्शन पहुंच जाता है, तो आपका इंडोकार्डाइटिस की प्रॉब्लम, मायोकार्डाइटिस की प्रॉब्लम, इंडोकार्डियल जो इन्फेक्शंस होते हैं, साथ ही साथ आपके कई बार बैक्टीरियल इन्फेक्शंस जैसे कि रूमेटिज्म की प्रॉब्लम, इंडोकार्डाइटिस, बैक्टीरियल इंडोकार्डाइटिस की प्रॉब्लम, इन सभी कंडीशन की वजह से यदि हार्ट में दिक्कत जा रही है तब आप इस दवा का प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही साथ कई लोगों का ब्लड प्रेशर वगैरह बहुत ज़्यादा हाई रहता है, आपका जो हार्ट है वो पंप ठीक से नहीं कर पा रहा है, हार्ट की मसल ठीक से काम नहीं कर पा रही हैं, हार्ट बहुत वीक वर्क कर रहा है और आपकी पल्स भी है जो वो वीक, आप जब अपनी पल्स को फील करेंगे तो पल्स आपकी वीक है, उतनी अच्छे से नहीं चल पा रही है, तो इस कंडीशन में इस दवा का प्रयोग किया जाता है। फैटी डीजनरेशन ऑफ हार्ट, कई बार जब हार्ट में आपका डिपोजिशंस होते हैं, खासतौर पे कोलेस्ट्रॉल का डिपोजिशन हम मान लें, या आपका जो क्लॉटिंग जमा हो जाती है, तो इसकी वजह से जो दिक्कतें आती हैं, आपको हार्ट ठीक से ब्लड पंप नहीं कर पा रहा है, वीक मसल है, वीकनेस बहुत महसूस होती है, आपको चलने फिरने में तकलीफ होती है, सांस ठीक से नहीं आ रही है, तो इन सभी कंडीशन में इस दवा का प्रयोग किया जाता है। बेसिकली हार्ट मसल की वीकनेस में ये बहुत अच्छा वर्क करता है, जब हार्ट की मसल्स ठीक से काम नहीं कर पा रही हो तो ठीक है। हाई ब्लड प्रेशर की वजह से कई बार क्या होता है कि आपको इडीमा हो जाता है लेग्स में, खासतौर पे एक्सट्रीमिटीज़ में, लेग्स में, पैरों में आपको सूजन देखने को मिलती है, इडीमा देखने को मिलता है। इसके साथ साथ यूरिन के रास्ते से प्रोटीन का जाना, एल्बुमिन्यूरिया की प्रॉब्लम कहलाती है ये, तो यानी यूरिन के रास्ते से जब प्रोटीन सिक्रीशन होने लगता है उस कंडीशन में भी इस दवा का प्रयोग किया जाता है। और साथ ही साथ मरीज को थोड़े ऐसे सिम्टम्स देखने को मिलेंगे कि चक्कर आ रहे हैं, ऐसे थोड़े हेलुसिनेशन टाइप हो रहा है कि कानों में कुछ आवाज़ आ रही है, और थोड़ा सा भी जब सो रहा होता है मरीज उठने की कोशिश करता है, तो जब वो उठने की कोशिश करता है उस समय एकदम उसको खतरनाक से बहुत ज़्यादा से चक्कर महसूस होते हैं कि मैं उठ नहीं पाऊँगा और सर एकदम घूम रहा है। तो ये सभी कंडीशन एडोनिस वी के सिम्टम्स रहते हैं।
नेक्स्ट आपका अगर हम मेंटल लेवल पे बात करें कि माइंड में कैसी फीलिंग रहेगी तो रेस्टलेस, रेस्टलेस यानी होती है बहुत बेचैनी सा महसूस करता है, बहुत ज़्यादा पेशेंट को बेचैनी महसूस होती है, कहीं पे भी आपको अच्छा नहीं लग रहा, चैन नहीं आ रहा है, और इसी की वजह से जब सोता है तो बड़ी ट्रबल टाइप जो ड्रीम्स होते हैं, यानी बड़ी तकलीफ दे ऐसे परेशानियों वाले सपने उसको दिखाई देते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है आप खुद भी फिजिकली फिट नहीं कर रहे हैं, महसूस कर पा रहे हैं, फिजिकली फिट है नहीं, तो आपको इस तरह मेंटली भी अफेक्शन देखने को मिलता है कि पेशेंट बहुत ज़्यादा रेस्टलेस महसूस करता है, साथ ही साथ ट्रबल ड्रीम्स उसको मिलते हैं देखने को, ठीक है। एक्सट्रीमिटीज़ में सिम्टम दिखेगा कि आपको पैरों में सूजन आ रही है, आप पल्स वगैरह देखेंगे तो पल्स वीक रहेगी, सांस लेने में देखेंगे तो रेस्पिरेटरी सिम्टम्स रहेगा कि सांस उसको बड़ी लंबी लंबी सांसें लेनी पड़ रही हैं, तब जाके ऐसा लग रहा कि प्रॉपर ब्रीथ कर पा रहे हैं। और जब आप रिपोर्ट्स वगैरह करवाएंगे तो उसमें देखने को मिलेगा आपका इंडोकार्डाइटिस की प्रॉब्लम मिल सकता है, मायोकार्डाइटिस मिल सकता है, आपका हार्ट का रिगर्जि एओर्टिक रिगर्जिटेशन मिल सकता है, आपके कॉन्ट्रेक्शंस वीक दिखाई दे सकते हैं। तो इस तरह के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। चलिए, अगर इस तरह के लक्षण देखने को मिल रहे हैं, आपका हार्ट ठीक से काम नहीं कर पा रहा है, तो आपको इस दवा को किस प्रकार से सेवन करना है। ये एक होम्योपैथिक दवा है जिसे आपको मदर टिंचर फॉर्म में लेना है। जब आप किसी मदर टिंचर को परचेज करेंगे तो उसके नाम के आगे लिखा रहेगा एडोनिस वी प्लस एक थीटा का साइन बना रहेगा, और ये जो थीटा का साइन है ये मदर टिंचर रिप्रेजेंट कर रहा है। तो एडोनिस वी का मदर टिंचर आपको लेना है, जिसकी आपको आधे कप पानी में 20 बूंदे मिला के सुबह, दोपहर और शाम दिन में 3 बार आपको पीना है। तो जिन लोगों को भी हाई ब्लड प्रेशर रहता है, कार्डियक ड्रॉप्सी रहती है, यानी आपको सूजन महसूस हो रही है, खासतौर पे आपको एक्सट्रीमिटीज़ में दिखने को मिल जाता है, इडीमा देखने को मिल जाता है, बाकी सब तो रिपोर्ट्स वगैरह में निकल के आएगा। तो इस कंडीशन में इस दवा को आपको आधे कप पानी में मिला के 20 बूंदे तक मिलाएं और सुबह, दोपहर और शाम दिन में 3 बार आपको पीना है। इस तरह से इस दवा का सेवन किया जाता है। दवा होम्योपैथी की तो लेने के लिए सिर्फ होम्योपैथिक मेडिकल पर ही जाएं, वहीं पर मिल पाएगी। ऑनलाइन W W dot Shree homeo centre dot com से जाके परचेज कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। कोई डाउट हो, आप कुछ और इस दवा के बारे में आपको नहीं समझ में आ रहा हो, तो आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे उसकी जानकारी ले सकते हैं, आपको वहाँ पे जानकारी मुहैया करा दी जाएगी। और साथ ही साथ दोस्तों अगर किसी क्रॉनिक प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे हैं और एक होम्योपैथिक का प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सअप के number nine three zero five zero two four two nine one, nine three zero five zero two four two nine one पर व्हाट्सअप मैसेज करके संपर्क करके आप अपने डिज़ायरेबल टाइम के अपॉइंटमेंट्स एंड ट्रीटमेंट प्लान को बुक कर सकते हैं।
और अपने लिए घर बैठे इलाज पा सकते हैं, कंसल्ट कर सकते हैं और साथ ही साथ दवाइयाँ भी मंगा सकते हैं। आई होप दोस्तों जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आ रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे, ताकि सभी को ये बहुत बेहतरीन सी विदाउट साइड इफेक्ट वाली एक होम्योपैथिक दवा के बारे में जानकारी मिल सके। और फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, मिलती इसी तरह का अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।